और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करेंगे एक टेस्ट सीरीज़ की जो कि आपकी समीक्षा अधिकारी की है। अब देखिए, समीक्षा अधिकारी के पेपर में दो उसके पोर्शन हैं, एक है आपका जीएस वाला, दूसरा है आपका हिंदी वाला। अब जीएस वाले की अगर हम बात करें तो वहाँ पर स्कोर करना बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिर्फ हिंदी से आपका काम नहीं चल सकता। और अगर आप पिछला पेपर देखेंगे समीक्षा अधिकारी का, वो मेजॉरिटी में करंट अफेयर बेस्ड पूरा पेपर था, यानी कि पिछले तीन चार साल तक का current affairs जो था स्टैटिक के साथ मर्ज करके उसके अंदर पूछा गया था। मसलन अगर हम इंडियन हिस्ट्री की बात करें तो इंडियन हिस्ट्री में पिछले दो तीन साल में जो भी पर्सनैलिटीज़, जो भी इवेंट्स लाइमलाइट में रहे, न्यूज़ में रहे, वहाँ से क्वेश्चंस बनाए गए थे। सो ये जो हमारा टेस्ट सीरीज़ रहेगा, इसमें आपको क्या कुछ प्रोवाइड किया जाएगा, किस तरीके का ये पूरा टेस्ट सीरीज़ रहेगा, इसको जानने के लिए इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। सो आइए शुरू करते हैं, एक एक करके सारी चीज़ों की यहाँ पर हम बात करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें कि कौन-कौन से टॉपिक्स। देखिए, टॉपिक्स आपके जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो टोटल दस टॉपिक हैं, जिसमें सामान्य विज्ञान है, भारत का इतिहास है, राष्ट्रीय आंदोलन है, पॉलिटी वाला पोर्शन हो गया, इकोनॉमी वाला पोर्शन हो गया, इसके अलावा जनसंख्या, पर्यावरण, जो एनवायरनमेंट वाला पोर्शन है, इस तरीके से इन टोटल दस टॉपिक्स हैं। अब हमारा जो ये टेस्ट सीरीज रहेगा इसमें क्या रहेगा, पिछले दो साल तक का current affairs रहेगा। current affairs मतलब कोर current affairs, ठीक है, जो कि स्टैटिक बेस्ड नहीं होगा, इंडिविजुअल current affairs रहेगा। इसके अलावा जो सब्जेक्ट्स हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, एनवायरनमेंट, उनसे क्या कुछ रहा है पिछले दो साल तीन साल तक का जो स्टैटिक मर्ज current affairs होता है वो इंक्लूड किया जाएगा। मान लीजिए अगर हम इंडियन हिस्ट्री की बात कर रहे हैं और इंडियन हिस्ट्री में नाइनटीन फोर्टी टू का जो भारत छोड़ो आंदोलन था वो अगर न्यूज़ में रहा था तो उसके रिलेटेड क्या कुछ पूछा जा सकता है वो सब कुछ हम कवर अप करेंगे। यानी कि करंट में जो भी हिस्ट्री रही है वो सारी कवर होगी। इसी तरीके से ज्योग्राफी, पॉलिटी, एनवायरनमेंट सब कुछ। अब यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर क्या कुछ मिलेगा, कैसे इसका पूरा फ्रेमवर्क रहेगा, उसको समझिए। देखिए, अभी जैसा आपने अपना थंबनेल पे देखा होगा कि Sectional Test की हमने बात करी है। सो ये जो दस टॉपिक हैं, इन दस के दस टॉपिक पे हर दिन एक पर्टिकुलर टॉपिक पर, मान लीजिए अगर हम विज्ञान की बात करें तो विज्ञान का हमारा टॉपिक रहेगा जिस पे आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे एमसीक्यू, ठीक है। इसमें आपको उतना लिमिटेड एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा जो ज़रूरी है, जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली अगर हम इतिहास की बात करें, इतिहास से आपको मिलेगा। इसी तरीके से राष्ट्रीय आंदोलन, हर दिन आपको एक पच्चीस क्वेश्चंस का एमसीक्यू का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। और जो ये पूरा टेस्ट कंडक्ट होगा ये हमारा जो टेलीग्राम Group है उस टेलीग्राम Group पर होगा, ठीक है। इसके अलावा आपको तीन दिन, अब वो तीन दिन कौन-कौन से हैं जब आपको प्रोवाइड किया जाएगा full length test. Full length test भी कहाँ पर कंडक्ट होगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले डेज की बात कर लेते हैं, तो फ्राइडे को, मंडे को, इसके अलावा आपका थर्सडे को। तो इन तीन दिन आपको Full length Test देखने को मिलेगा Telegram Channel पर ही, यानी कि 140 क्वेश्चंस का आपका जीएस का रहेगा टेस्ट और 60 क्वेश्चंस का आपका हिंदी का टेस्ट रहेगा, जो कि वहाँ पर परफॉर्म करवाया जाएगा। उसमें आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसका पीडीएफ आपको सेपरेटली प्रोवाइड किया जाएगा। सिमिलरली जो ये हमारे आपके Sectional Test रहेंगे 25 क्वेश्चंस के, इसका भी पीडीएफ आपको डेली बेसिस पर प्रोवाइड किया जाएगा। ये सब कुछ स्टार्ट होगा 12 तारीख से, यानी कि ट्वेल्थ जनवरी से। अब इस सब के लिए आपको पेमेंट कितना करना है, फीस कितनी देनी है इस पूरे कोर्स के लिए, that is just 300 rupees. इतने में आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी, इंक्लूडिंग 2000 क्वेश्चंस आपको सेपरेटली प्रोवाइड किए जाएंगे किसके, current affairs के, और 500 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाएंगे किसके, जो आपका यूपी का current affairs है। इसके अलावा एडिशनल अगर मैं बात करूं तो जो मिसलेनियस टॉपिक्स होते हैं, जैसे आपका फॉरेस्ट रिपोर्ट हो गई या कोई दूसरी रिपोर्ट हो गई, तो उन रिपोर्ट से रिलेटेड एमसीक्यू भी सेपरेटली आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, सेंसस भी उसके अंदर इंक्लूडेड रहेगा। सो ये सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा जस्ट 300 रुपीज़ में। अब बात ये होती है कि आप किस तरीके से इसके अंदर एनरोल करवा सकते हैं। 9027281376 ये नंबर है। इसके अलावा 6395649901, इन दोनों में से किसी भी नंबर पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप और टेलीग्राम के माध्यम से। और जो पेमेंट का तरीका होगा, कैसे आपको पेमेंट करना है, वो आपको बताया जाएगा। बहरहाल अगर आप 9027281376 इस पर गूगल पे करेंगे तब भी आप इस तरीके से भी अपना पेमेंट जो है वो कर सकते हैं। और टेलीग्राम पर जो आप पेमेंट करेंगे उसका रिसिप्ट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो, कुछ भी आप और जानना चाहते हो, तो ये जो नंबर्स हैं इन नंबर्स पर आप टेलीग्राम के थ्रू या फिर व्हाट्सएप के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.